भर में लोगों से कहना चाहता हूं, कम MakeinIndia.
ईरान ने pakistan की सीमा में घुसकर एक बार फिर से हमला किया है। ईरानी मीडिया के अनुसार इस बार ईरान ने जमीनी हमला किया है और आतंकी संगठन जैश अल अदल के शीर्ष commander को ढेर कर दिया। गौरतलब है कि बीते दिनों ही ईरान ने pakistan की सीमा में हवाई हमला किया था, जिसके बाद pakistan ने भी ईरान के खिलाफ जवाबी हमला किया था। इससे दोनों देशों में तनाव बढ़ गया था। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार ईरानी सेना ने pakistan की सीमा में घुसकर सुनियोजित तरीके से आतंकी संगठन जैश अल अदल के शीर्ष commander इस्माइल शाहबख्श और उसके कई अन्य सहयोगियों को ढेर कर दिया। जैश अल अदल का गठन साल 2012 में हुआ था। ये एक सुन्नी संगठन है जो ईरान के दक्षिण पूर्वी प्रांत सिस्तान बलूचिस्तान से संचालित होता है। इस संगठन को ईरान की सरकार आतंकी संगठन मानती है। ईरान में हुए हमलों में इस संगठन का हाथ माना जाता है। बीते साल दिसंबर में सिस्तान बलूचिस्तान प्रांत में एक पुलिस स्टेशन पर हमला हुआ था। उस हमले में 11 पुलिसकर्मियों की मौत हो गई थी। इस हमले के पीछे भी जैश अल अदल का हाथ बताया गया था। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार ईरान की सेना इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स द्वारा सीरिया में किए जा रहे हमलों और सिस्तान बलूचिस्तान प्रांत में ईरान की सेना द्वारा सुन्नियों पर की जा रही कथित प्रताड़ना के खिलाफ जैश अल अदल का गठन किया गया है। जैश अल अदल ईरान में सुन्नियों के लिए सिस्तान बलूचिस्तान प्रांत को आजाद कराना चाहता है ताकि वहां बलौच लोगों को ज्यादा अधिकार मिल सके। उल्लेखनीय है कि बलूचिस्तान के विद्रोही संगठन ईरान और pakistan के खिलाफ आजादी की जंग छेड़े हुए हैं। यही वजह है कि ये विद्रोही संगठन pakistan में हमला कर ईरान की सीमा में घुस जाते हैं। इसी तरह ईरान में हमला कर pakistan की सीमा में घुस जाते हैं। पहले भी ईरान और pakistan एक दूसरे की सीमा में इन विद्रोही संगठनों के खिलाफ कार्रवाई कर चुके हैं। कुछ समय पहले इसे लेकर दोनों देशों में तनाव बढ़ गया था, लेकिन उसके बाद दोनों देशों ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसके तहत दोनों देश सुरक्षा के मामले में सहयोग को विस्तार देंगे। ब्यूरो रिपोर्ट, नई दिल्ली।